नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज का यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो HP JOA यानी junior office assistant के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा 21 मार्च 2021 को Himachal Pradesh subordinate service selection commission Hamirpur के द्वारा। इस एग्ज़ाम में आपसे 170 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें से 120 क्वेश्चंस आपके कंप्यूटर से रिलेटेड रहेंगे और 50 क्वेश्चंस आपके GK, HP GK, Hindi, English, logic, math वगैरह से पूछे जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ नंबर सिस्टम के कन्वर्जन को डिस्कस करूंगा। तो नंबर सिस्टम का जो बाइनरी टू डेसिमल था वो मैं पिछले वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं कि बाइनरी नंबर्स को किस तरह से डेसिमल नंबर्स में कन्वर्ट किया जाता है और डेसिमल नंबर को वापस बाइनरी नंबर में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है, वो पिछले वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। और उससे पहले वाले वीडियो में हम बेसिक चीज़ें नंबर सिस्टम के बारे में कर चुके हैं डिस्कस। और अगर आपने वो वीडियोज़ अभी तक नहीं देखे, पहले वो वीडियो देख लीजिए, तभी आपको ये आसानी से समझ आएगा। तो अभी इस वाले वीडियो में हम देखेंगे कि बाइनरी डिजिट को ऑक्टल नंबर में किस तरह से कन्वर्ट किया जाएगा और ऑक्टल नंबर को बाइनरी डिजिट में वापस किस तरह से कन्वर्ट किया जाएगा। इसी के साथ हम ये भी ये देखेंगे कि ऑक्टल नंबर को डेसिमल नंबर्स में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है और वापस डेसिमल नंबर्स को ऑक्टल नंबर्स में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन हम अभी देखेंगे। इन क्वेश्चंस को आप ध्यान से समझिएगा और ये क्वेश्चन यहाँ से कोई ना कोई आपको नंबर सिस्टम्स में से तीन चार जो वीडियोज़ हैं यहाँ से दो चार क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं कि binary number one one triple zero one one is equal to octal number. तो ये बाइनरी नंबर है, इसका ऑक्टल नंबर हमें बताना है इक्वलेंट, ठीक है जी। तो आपको मैं ये बता दूं कि ऑक्टल नंबर जो होता है इसमें ज़ीरो से सात तक डिजिट होते हैं। तो इसमें हाईएस्ट नंबर है सात, तो सात जो हाईएस्ट नंबर है वो रिप्रेजेंट हो सकता है तीन बिट्स के साथ। तो अगर तीन प्लेसेस पर हम वन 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 लिख दें तो ये होता है, अगर इक्वलेंट होता है ये सात के, इसको अगर हम कन्वर्ट करेंगे, ये देखिए two raise power zero, two raise to power one, two raise to power two, इस तरह से आप लिखिए। और इन सभी का कॉफिशिएंट अगर वन रहेगा तो टू रेज टू पावर का मतलब होता है one, two raise to power one का होता है two, two raise to power two का होता है फोर। तो इन सभी को ऐड करेंगे, चार प्लस दो छः प्लस एक हो जाता है सात। तो ये आपको मैक्सिमम तीन बिट्स के साथ आप पूरे का पूरा ऑक्टल नंबर जो है वो पूरे का पूरा रिप्रेजेंट कर सकते हैं तीन डिजिट्स के साथ कम से कम। इसी तरह से हेक्साडेसिमल के लिए आपको चाहिए चार बिजिट, चार चार बिट्स, ठीक है जी। चार बार अगर वन लिखेंगे आप तो वो इक्वल हो जाता है फिफ्टीन के, जो कि आपका हेक्साडेसिमल का हाईएस्ट नंबर होता है, जिसको एफ से रिप्रेजेंट किया जाता है एक्चुअल में। तो अभी हम बात करेंगे ऑक्टल नंबर की ही। तो ऑक्टल नंबर को जब आप को कन्वर्ट करना है तो आप पेयर बनाइए। सबसे पहले राइट मोस्ट से आप पेयर बनाने शुरू कर दीजिए तीन तीन बिट्स के। सबसे राइट मोस्ट पेयर है आपका ज़ीरो वन वन, उसके अगला पेयर है आपका वन डबल ज़ीरो, ठीक है जी। उसके अगला पेयर आपका वन ज़ीरो ज़ीरो इस तरह से हो जाएगा। वन लिखा है, ठीक है जी, तो वन और दो ज़ीरोज़ आप खुद लिखिए। ये लेफ्ट में जितनी भी ज़ीरो है इनका कोई मतलब होता नहीं है, लेकिन हमें यहाँ पर पेयर बनाना है तो हमने ये इस तरह से पेयर बना दिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ से शुरू करते हैं, ज़ीरो वन वन को कन्वर्ट करते हैं पहले नंबर में। तो ज़ीरो वन वन को कन्वर्ट करने के लिए आप लिखिए two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two.
ठीक है जी, two raise to power zero होता है one, two raise to power one होता है two, two raise to power two होता है फोर। ठीक है जी, अब आप यहाँ पर देखिए हमारा हमारे पास जो कॉफिशेंट है वो राइट मोस्ट नंबर के लिए क्या है वन, और उससे अगले के लिए वन है और इसके लिए है ज़ीरो। ठीक है, two raise to power two two के लिए ज़ीरो। तो मतलब कि हमें इस वाले नंबर को तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना है, इसको हम काट सकते हैं, तो हम फोर प्लस नहीं करेंगे। और इन दोनों के लिए हमारे पास वन है, वन है, तो हमें वन से मल्टीप्लाई करनी है ये दोनों, तो ये two plus one equal to हो जाता है हमारे पास थ्री। तो कहने का मतलब ये है कि ज़ीरो वन वन को अगर हम नंबर में कन्वर्ट करेंगे तो आपका क्या बनेगा थ्री। ठीक है जी, तो आपका राइट मोस्ट जो डिजिट आएगा वो आएगा थ्री। तो ये आपको यहीं से पता चल जाना चाहिए कि बी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है जी, लेकिन मैं यहाँ पर आपके बाकी के भी कन्वर्ट करके बता देता हूँ। नेक्स्ट आपका पेयर है वन ज़ीरो ज़ीरो, तो इसके लिए भी आप यही लिखिए two raise power zero, two raise to power one, two raise to power two. ठीक है, two raise to power zero आपका वन, वन बन जाएगा, two raise to power one आपका टू बन जाएगा, two raise to power two बन जाएगा आपका फोर। लेकिन आपका यहाँ पर अगर पेयर देखेंगे, ठीक है जी, पेयर है आपका वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है जी, यानी यहाँ पर वन रहेगा, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो, तो ये ज़ीरो है तो इसको भी हम कंसिडर नहीं करेंगे, ये ज़ीरो है इसको भी कंसिडर नहीं करेंगे, हमें कंसिडर करना है वन वाला, तो वन वाला है टू रेज पावर टू यानी कि फोर, तो आपका नेक्स्ट डिजिट होना चाहिए फोर। ठीक है जी, तो ये भी आपका ठीक है, फोर भी थ्री है, फोर भी ठीक है, थ्री भी ठीक है। लास्ट आपका पेयर बना ज़ीरो ज़ीरो वन का, ठीक है जी, ज़ीरो ज़ीरो वन का, ये वन के आगे अगर लेफ्ट में आप ज़ीरो लगा दो तो ये आपका पेयर बना है, तो ये भी आपका वैसे ही हो जाएगा two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two. ठीक है जी, अगर आप देखेंगे कि वन जो है वो इसके लिए वन है, इसके लिए ज़ीरो है, इसके लिए भी ज़ीरो है आपका बाइनरी डिजिट, तो इनको आप कंसिडर नहीं करेंगे, आप कंसिडर करेंगे केवल इस वाले डिजिट को टू रेज पावर ज़ीरो जो कि होता है वन। ठीक है, तो आपका फर्स्ट डिजिट रहेगा वन, सेकंड फोर और थर्ड डिजिट रहेगा आपका थ्री। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपने देख लिया कन्वर्जन। इसी तरह से आप कन्वर्ट करेंगे जब भी आपको कोई डेसिमल में पॉइंट्स में नंबर दिया है, जैसे यहाँ पर दिया है one one zero one zero point one zero one one, तो पॉइंट से आपको यहाँ पर ध्यान सिर्फ ये रखना है कि पॉइंट से राइट साइड में जितने हैं तो आपको पॉइंट से राइट की तरफ बढ़ना है पेयर बनाते हुए, और पॉइंट के लेफ्ट में लेफ्ट की तरफ को आपको पेयर बनाते हुए बढ़ना है। ठीक है जी, तो हम अगर लेफ्ट की बात करें, लेफ्ट में सबसे पहला पेयर है ज़ीरो वन ज़ीरो और सेकंड पेयर है आपका वन वन ज़ीरो, यहाँ पर इसके आगे ज़ीरो लिख दीजिए पूरा कंप्लीट करने के लिए पेयर। ठीक है जी, इसी तरह से अगर हम लेफ्ट की बात करें तो लेफ्ट में आपका पेयर बनेगा सबसे पहले ज़ीरो वन वन ज़ीरो वन, ये वाला आपका पहला पेयर बन गया। नेक्स्ट आपका पेयर बनेगा वन है अकेला, तो इसके आगे दो ज़ीरोज लगा दीजिए, ये आपका नेक्स्ट पेयर बन गया। अब ये आपका पेयर बन चुका है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है जी, और इसको कन्वर्ट करेंगे अब हम, ठीक है जी।
अब इसको अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम डॉट डॉट के साथ वाले नंबर को कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। अगर इस वाले नंबर को हम कन्वर्ट करते हैं तो ये है two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two. तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि पहले पहले वाला जो two raise to power zero है उसके लिए जो है हमारे पास ज़ीरो है, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। नेक्स्ट के लिए वन है, ठीक है जी, बाइनरी डिजिट, तो इसको हम कंसिडर करेंगे यानी टू। अगले वाले जो two two raise to power two के लिए उसके लिए भी ज़ीरो है कॉफिशिएंट, तो इसको भी हम कंसिडर नहीं करेंगे। तो यानी कि हमारा ये वाला जो पहला पेयर है डॉट के साथ, उसके साथ जो डिजिट रहेगा लेफ्ट साइड में वो रहेगा टू, ठीक है जी। ज़ीरो वन ज़ीरो का मतलब होता है टू, तो यहाँ पर सी और ए में थर्टी टू है, तो यानी इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन होगा। थ्री तो दोनों का ही है, यानी कि जो आपका one one zero one one है ये जो आप कन्वर्ट करेंगे ये बनेगा थ्री, ठीक है, ये क्लियर हो गया है। अब हमें नेक्स्ट देखना है कि ये जो है पॉइंट फाइव फोर, इसको कन क्या पॉइंट फाइव फोर है या पॉइंट वन फाइव, तो आप ये वाले पेयर को कंसिडर करिए वन ज़ीरो वन को। वन ज़ीरो वन को जब आप कंसिडर करेंगे तो कैसे लिख करेंगे, two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, इस तरह से आप लिखिए, ठीक है जी। अब इसके लिए आपका कॉफिशिएंट वन है, इसके लिए आपका कॉफिशिएंट ज़ीरो है और इसके लिए आपका वन है। ये देखिए आप पेयर में, ठीक है जी, वन ज़ीरो वन है ये, ठीक है जी आपका। तो ये आपका कंसिडर नहीं होगा क्योंकि इसका कॉफिशिएंट आपका है ज़ीरो, तो आप इसको कंसिडर करिए इस वाले के लिए two raise power two four होगा plus two raise to power one, ये हो टू रेज पावर ज़ीरो ये हो जाएगा वन इक्वल टू फाइव। तो यहाँ पर मतलब कि आपका डॉट के जो बिल्कुल राइट में आ जाएगा ये आएगा फाइव, ठीक है। तो आपका ये वाला राइट बिल्कुल राइट ऑप्शन है। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तो सिंगल वन लिखा है, लेकिन सिंगल वन के आगे आपको लगानी है दो जीरोज़ और इसको भी आपको कन्वर्ट करना है आपको अपने डिजिट में, ठीक है। वन के आगे अगर आप दो जीरोज़ लगा दीजिए और देखिए two raise power zero, two raise power one, two raise to power two, देखिए इसके लिए ज़ीरो है, ठीक है जी, तो इसको आप कंसिडर नहीं करेंगे। इस वाले के लिए भी ज़ीरो है, इसको भी कंसिडर नहीं करेंगे। Two raise to power two के लिए आपका कॉफिशिएंट वन है तो ये होता है फोर, ठीक है जी, यहाँ पर आप देख रहे हैं फोर, ये बिल्कुल सही कन्वर्जन है, आपका सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि binary equivalent to of octal number 13.54। अब ऑक्टल नंबर है 13.54, ठीक है, इसको आपको कन्वर्ट करना है बाइनरी आपके बाइनरी नंबर में। तो इसको आप बाइनरी नंबर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पर सिंपली आपको हर एक डिजिट का बाइनरी कन्वर्जन करना है, बाइनरी में कन्वर्ट करना है, ठीक है जी। और तीन तीन बाइनरी डिजिट्स का आपको पता, यहाँ पर पता है कि ऑक्टल नंबर है, तो तीन बाइनरी डिजिट का आपको पेयर बनाना है हर एक के लिए। तो सबसे पहले हम तीन के लिए पेयर बनाते हैं, ठीक है जी। तो उसके लिए भी आपको लिखना है two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power टू यानी कि फोर, ठीक है, और ये आपका टू रेज पावर वन होता है टू और टू रेज पावर ज़ीरो होता है वन। अब आपको बनाना है तीन। अब ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन है जिनको जोड़कर हम तीन बना सकते हैं, वो देखिए, वो है ये वाला कि हम इसको दो को जोड़ दें और एक को जोड़ दें तो वो बन जाता है तीन। तो इस चार की हमें ज़रूरत नहीं है, यानी कि जो आपका two raise to power two है इसके लिए आप कॉफिशिएंट लिखेंगे zero, two raise to power one के लिखेंगे के लिए लिखेंगे one, two raise to power zero के लिए लिखेंगे वन। तो आप जब तीन को कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में तो आपका वो क्या रहेगा, ज़ीरो वन वन, ठीक है जी। तो आप पॉइंट के साथ देखिए लेफ्ट में ऐसा कौन सा कौन सा ऑप्शन है जहाँ पर वन वन ज़ीरो लिखा है, तो ये है सिर्फ ए वाला। तो यहीं से आपको पता चल जाएगा कि पॉइंट वन वन ज़ीरो जहाँ पर लिखा है वो वाला, जो पॉइंट के लेफ्ट में जहाँ पर वन वन ज़ीरो लिखा है वो आपका सही ऑप्शन होना चाहिए, यानी आपका ए वाला जो ऑप्शन है वो राइट बिल्कुल सही ऑप्शन है। लेकिन हम बाकी के डिजिट्स को भी कन्वर्ट कर लेते हैं। अगर वन को कन्वर्ट करना है देखिए तो यहाँ पर बचा ये वाला पेयर आपका कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट पेयर आपका बचा ज़ीरो ज़ीरो वन, यहाँ पर दो ज़ीरो लिख दीजिए। तो इसके लिए two raise to power two, two raise to power one, two raise to power zero अगर आप लिखते हैं ऐसे तो ये आप देखेंगे यहाँ पर वन है आपका, यहाँ ज़ीरो है, ज़ीरो कॉफिशिएंट है, तो इनको आप कंसिडर नहीं करेंगे। टू रेज पावर ज़ीरो को कंसिडर करेंगे तो ये बन जाता है वन। तो ये आप बिल्कुल देख रहे हैं कि थर्टीन है, ठीक है। इसी तरह से आप पॉइंट फाइव फोर को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर लेकिन आपको पेयर बनाना है इधर से, ठीक है। ये आप पिछले ऑप्शन में भी देख चुके हैं, ठीक है। तो ये वहाँ पर आपका थर्टी टू पॉइंट फाइव फोर था, यहाँ पर आपका है थर्टीन पॉइंट फाइव फोर, ठीक है जी। तो ये आपने देखा है। तो फाइव के फाइव के आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, फाइव को इस वाले नंबर से वन ज़ीरो वन से, और वन जो है वन के बाद दो ज़ीरो लगाएंगे तो ये बन जाता है फोर, ठीक है जी। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि वन के जब राइट में ज़ीरोज़ आ जाएंगी तो आपका बनता है फोर, लेकिन वन के जब लेफ्ट में दो ज़ीरोज़ आ जाती हैं तो ये बनता है वन। ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है octal number two zero is equal to binary number. Octal number जो टू ज़ीरो है उसका बाइनरी नंबर क्या है? तो सबसे पहले आपको ज़ीरो के लिए बाइनरी नंबर देखना है। तो ज़ीरो के लिए two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, ये सभी का जब कॉफिशिएंट ज़ीरो होगा, ठीक है जी, तब ये तीनों को हम कंसिडर नहीं करेंगे, तभी वो सम होगा ज़ीरो, ठीक है जी। तो आपको लिखनी है सबसे पहले राइट मोस्ट तीन ज़ीरोज़, ठीक है, क्योंकि हमें राइट साइड से पेयर बनाने हैं, ये तीन ज़ीरोज़ बन गई। अब हमें कन्वर्ट, ये तो हो गया ज़ीरो का कन्वर्जन। अब हमें कन्वर्ट करना है टू को बाइनरी में। टू को कन्वर्ट करने के लिए वही आप कीजिए, two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two. अभी आप देख रहे हैं ये चार है, two raise to power two, two raise to power one, two बन जाता है, two raise to power zero, one बन जाता है। तो इसका, इसमें ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन है जिनका सम करके हमें मिल जाता है टू। तो ये है अकेले ये two raise to power one को अगर हम कंसिडर करेंगे तो ये हमें दे देता है टू। तो इसलिए हमारा इसके two raise to power two के लिए भी हम ज़ीरो देंगे bit, two raise to power one के लिए one, two raise to power zero के लिए भी ज़ीरो। तो ये हम अगर टू को हमें लिखना है बाइनरी फॉर्म में तो हम लिखेंगे ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है जी, ज़ीरो वन ज़ीरो, और ज़ीरो के लिए तीन ज़ीरोज़ लिखनी है, ठीक है जी। ज़ीरो के लिए हमें तीन तीन ज़ीरोज़ लिखनी है इधर से इस तरफ को, और टू के लिए हमें क्या लिखना है, ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है जी। तो ये तो टोटल आपका नंबर जो बनेगा zero one zero triple zero, ठीक है जी। तो ये कौन सा है आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है कि ये पेयर है, क्योंकि इस वाली ज़ीरो को आप हटा भी सकते हैं, ठीक है जी, इस तरह से, और इसी तरह से आपको दिख रहा है, और यहाँ पर ज़ीरो हो सकता है इसके आगे लिखी भी हो, ठीक है। तो ये ए राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है decimal number forty two is equal to octal number. Decimal number है 42, इसको ऑक्टल नंबर में अब कन्वर्ट करना है। अब हम करेंगे डेसिमल नंबर को कन्वर्ट। डेसिमल नंबर को चाहे आप ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट करें चाहे हेक्साडेसिमल में, ये लगभग सेम ही है, लेकिन डिफरेंस क्या है अभी आप देख लीजिएगा। 42 को अगर कन्वर्ट करना है, ठीक है जी, डेसिमल नंबर है, तो आप 8 से डिवाइड करेंगे जब ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है जी। अब जब आप इसको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो आपको डिवाइड करना है 16 से, ठीक है जी। तो एट फाइव ज़ा कितना होता है आपका 40, आपका रिमाइंडर कितना बचा है 2, क्वोशेंट बचा है 5, रिमाइंडर जो बचा है 2 वो इस साइड में आपका लिख लीजिए और एक एरो इस तरह से लगा लीजिए। जो नीचे होगा आपका ये होगा मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर, और सबसे ऊपर वाला जो रिमाइंडर बचेगा ये होगा लीस्ट सिग्निफिकेंट नंबर, ठीक है। ये ये होता है कि मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर आपका जब आप इसको लिखेंगे इस तरह से नंबर में तो ये आपका सबसे लेफ्ट में आएगा और जो लीस्ट सिग्निफिकेंट है वो राइट में आएगा बिल्कुल, ठीक है जी। तो अभी ये आप देखते हैं किस तरह से कन्वर्ट होगा। तो यहाँ पर आपका रिमाइंडर बचा है टू, टू आपने यहाँ पर लिख लिया है। अब आपका क्वोशेंट बचा है फाइव, अब फाइव को भी हमें एट से डिवाइड करना है, लेकिन आप यहाँ पर देख रहे हैं कि फाइव जो है वो स्मॉलर है एट से, तो फाइव को हम एज it is यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है जी। यहाँ पर हमने फाइव लिख दिया, ऊपर टू है, तो हम लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर, फिर हम लिखेंगे उसके राइट में लीस्ट सिग्निफिकेंट नंबर, ठीक है जी। मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर कौन सा है आपको मैंने बताया कि नीचे वाला होगा, फाइव लिख लीजिए। उसके बाद लीस्ट सिग्निफिकेंट लिखेंगे टू, ठीक है। तो फिफ्टी टू जो है आपका वो कन्वर्ट करके बना है आपका ऑक्टल नंबर, ठीक है। फोर्टी टू को हमने कन्वर्ट किया तो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही रहेगा। इसी तरह से अब हम थोड़ा सा बड़ा नंबर कन्वर्ट कर लेते हैं। थ्री फाइव नाइन को हमें कन्वर्ट करना है ऑक्टल नंबर में, ये डेसिमल नंबर है, ठीक है। एट से आप डिवाइड कीजिए इसको, फोर से आ, करेंगे अगर तो थर्टी टू होता है, एट फोर ज़ा थर्टी टू, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये आपका बच गया थर्टी नाइन। अब दोबारा एट फोर ज़ा थर्टी टू, ठीक है जी, ये बच गया आपका कितना सेवन, ठीक है जी। तो आपका यहाँ पर जो है रिमाइंडर बचा सेवन और क्वोशेंट बचा आपका फोर्टी फोर। क्वोशेंट फोर्टी फोर को दोबारा आप एट से डिवाइड कर लीजिए तो ये आपका आ जाएगा ठीक है जी, एट फाइव ज़ा फोर्टी और आपका यहाँ पर रिमाइंडर बचा कितना, फोर। अब इसको यहाँ पर लिख लीजिए और ये मैंने बताया था आपको एरो आप इस तरह से लिख लीजिए, मोस्ट सिग्निफिकेंट नीचे रहेगा, लीस्ट सिग्निफिकेंट आपका सबसे टॉप पर रहेगा। अब आपका यहाँ पर क्वोशंट बचा है फाइव। अब हमें फाइव को दोबारा एट से डिवाइड करना है, लेकिन दोबारा जो फाइव है वो एट से छोटा है, तो इसलिए फाइव को एज इट इज़ हम यहाँ पर लिख देंगे। तो ये आप जब नीचे से देखेंगे फाइव फोर सेवन, आपका जो राइट ऑप्शन है वो बी है फाइव फोर सेवन, ठीक है जी। फाइव आपका मोस्ट सिग्निफिकेंट है उसको पहले लिखेंगे, उसके कम सिग्निफिकेंट आपका फोर है उसके राइट में, सबसे कम सिग्निफिकेंट आपका सेवन, ये इस तरह से आप लिख देंगे नंबर फाइव फोर सेवन। तो ये भी थोड़ा आप क्रम याद रखिएगा किस तरह से लिखना है नंबर्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये आपका दिया है डेसिमल नंबर, ठीक है जी। डेसिमल नंबर को आपको ऑक्टल में, ये लेकिन पॉइंट्स में है नंबर, इसको ऑक्टल नंबर में आपको कन्वर्ट करना है। यहाँ पर इसके लिए आप क्या करेंगे, point four six seven four दिया है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप एट से। एट से मल्टीप्लाई करने पर आपके पास क्या नंबर आएगा, ये आ जाता है आपके पास three point seven three nine two. तो इसके आगे जो ये नंबर आ जाएगा पॉइंट से लेफ्ट में, उसको आप एज इट इज़ लिख लेंगे थ्री, ठीक है जी। तो उसको एज इट इज़ आप थ्री लिखिए। यहाँ पर एरो आपको लगाना है नीचे की तरफ को, यानी कि जो आपका मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर रहेगा वो टॉप में रहेगा और लीस्ट सिग्निफिकेंट नीचे रहेगा, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा कि किस तरह से कहाँ पर मोस्ट सिग्निफिकेंट नंबर रहता है। तो यहाँ पर आप थ्री निकाल लिया आपने यहाँ पर, अब आपके पास बचा है point seven three nine two. अब इसको आप दोबारा एट से मल्टीप्लाई कीजिए। दोबारा आप जब आप इसको एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास आता है five point nine one three six. अब यहाँ भी जो लेफ्ट साइड में जो भी इंटीजर आया उसको आप निकाल लीजिए, ठीक है जी। फाइव को आप निकाल लीजिए, उसको लिखिए आप यहाँ पर, ठीक है जी, यहाँ पर आप लिखिए और आपके पास बच गया ना पॉइंट नाइन वन थ्री सिक्स। इसको भी आप दोबारा एट से मल्टीप्लाई कीजिए और इसी तरह से आप करते जाइए तो आपके पास इस तरह से बन जाएगा ये नंबर कोई, ठीक है जी। जो भी बनेगा उसको ऊपर से ऊपर वाला नंबर सबसे मोस्ट सिग्निफिकेंट रहेगा, यानी कि आपका जो ये कन्वर्ट होकर बनेगा वो बनेगा पॉइंट थ्री फाइव सेवन, ठीक है जी। तो पॉइंट थ्री फाइव सेवन आपको यहीं से पता चल जाएगा कि आपका जो सी ऑप्शन है point three five seven two ये वाला बिल्कुल सही है, ठीक है। इस तरह से आप जो है जो भी पॉइंट्स में डेसिमल नंबर दिए होंगे उनको इस तरह से आप ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि convert octal number one two five to decimal number. अब यहाँ पर दिया है ऑक्टल नंबर, ऑक्टल नंबर को डेसिमल नंबर में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, ठीक है जी। अब ये भी हम देख लेते हैं कि ऑक्टल नंबर को किस तरह से डेसिमल में कन्वर्ट किया जाता है। तो ये जितने भी नंबर हैं तो यहाँ पर आपको, आप सबसे पहले ये इस तरह से लिख लीजिए याद रखने के लिए, बेस इसका टेन होगा ऑक्टल नंबर का, ठीक है जी। तो हमें मतलब कि एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो राइट मोस्ट में क्या पावर रहती है, eight raise to power zero. अब यहाँ पर क्योंकि ये अब हमारा ऑक्टल है, बेस एट है, तो अब हमें लिखना है eight raise to power zero, eight raise to power one, eight raise to power two, इस तरह से जितना भी नंबर होगा eight raise to power three, left side को हम बढ़ाते जाएंगे पावर, ठीक है जी। अब आपने यहाँ पर इसका बेस एट लिखा है, तो eight raise to power zero into eight raise to power zero into आप लिखेंगे फाइव प्लस, ठीक है जी, eight raise to power one into two, क्योंकि यहाँ पर टू लिखा है सेकंड प्लेस पर, ठीक है जी, यहाँ पर फाइव लिखा था फर्स्ट प्लेस पर। अब नेक्स्ट है plus eight raise to power two into one, ठीक है जी, eight raise to power two कितना होता है आपके पास, sixty four plus eight raise to power one eight है और इंटू टू यानी sixteen, sixty four plus sixteen plus eight raise to power zero कितना होता है, वन प्लस फाइव। ये आप अगर ऐड करेंगे सारे छः चार दस और पाँच पंद्रह, पाँच एक एट्टी फाइव, तो मतलब कि आपका जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए इसको जब आप कन्वर्ट करेंगे डेसिमल नंबर पर, ठीक है जी। अब आपको नेक्स्ट आ जाता है कि ऑक्टल नंबर जो दिया है ये दिया है point four six seven four, point four six seven four, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है। अब ये आप देखिए राइट साइड में आ गए हैं। ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब आप बाइनरी नंबर वाला अगर आपने वीडियो देखा होगा तो पॉइंट के राइट साइड में जितनी चीज़ें आती हैं उनको हम लिखेंगे eight raise to power minus one, क्योंकि ये ऑक्टल है, बेस एट है, ठीक है जी, बेस एट है। अगर बेस टू होता, बाइनरी होता तो two raise to power minus one आता, ठीक है जी। अगर आपका हेक्साडेसिमल रहता बेस सिक्सटीन तो राइट साइड में sixteen raise to power minus one आएगा। और इसके इस डॉट के राइट साइड में, राइट साइड में जब आप लिखेंगे तो माइनस वन, इस तरह से eight raise to power minus one, eight raise to power minus two, eight raise to power minus three, इस तरह से आप करेंगे, ठीक है, सो ऑन बढ़ते जाएंगे। और लेफ्ट साइड में आप करेंगे eight raise to power zero से शुरू, eight raise to power zero, eight raise to power one, eight raise to power two, जैसा पिछले, पिछले वाले क्वेश्चन में हमने किया, eight raise to power three, so on बढ़ते जाएंगे। तो इस वाले क्वेश्चन के लिए हमें क्या करना है, अब पॉइंट से हमें राइट को चलना है। तो सबसे पहले लिखा है फोर, तो यानी four into eight raise to power minus one plus six into eight raise to power minus two plus seven into eight raise to power minus three plus four into eight raise to power minus four, ठीक है। तो ये आप, अ, सारा कैलकुलेट करके मुझे बताइए कि क्या आपके पास राइट आंसर आता है। ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए किस तरह, ये मैंने आपको बता भी दिया कि किस तरह से ये होगा, ठीक है जी। मैं आपको अभी यहाँ पर नहीं बताऊंगा आंसर, इसी इन्हीं चार ऑप्शंस में से आंसर दिया गया है। अगर आपने ये प्रैक्टिस कर लिया है, समझ चुके हैं इसको, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा बाइनरी कोडेड डेसिमल्स, ठीक है जी, बाइनरी कोडेड डेसिमल्स के बारे में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इसकी फुल फॉर्म ही पूछी गई है कई बार कि बीसीडी की फुल फॉर्म क्या होती है, बाइनरी कोडेड डेसिमल। तो बाइनरी कोडेड डेसिमल किस तरह से कन्वर्जन होगी इनकी इनकी थोड़ी सी अलग होती है, ठीक है जी। और इसी के साथ मैं हेक्साडेसिमल नंबर्स की कन्वर्जन भी आपके साथ डिस्कस करूंगा नेक्स्ट वाले वीडियो में। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन हो, कुछ आपको समझ ना आया हो, तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में हमारे से पूछ सकते हैं। और मैंने आपको पिछले वीडियोस में कहा था कि मैं आपको एक फॉर्म का लिंक दूंगा, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए Crash Course शुरू करूं, ठीक है, आपका जैसे ही नियर आपका एग्ज़ाम आ जाएगा तो मैं आपके लिए Crash Course अगर शुरू करूं तो आप वो फॉर्म फिल कीजिएगा। अगर डिज़ायर्ड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स वो फिल करते हैं तो मैं उनके लिए एक अलग से कोर्स शुरू करूंगा, ठीक है जी। तो वो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैं आपको जल्द ही वो लिंक प्रोवाइड कर दूंगा अपने वीडियोज़ में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो आप चेक करते रहिएगा। धन्यवाद।